हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका the Saif tech channel में। मेरे पास है Realme C1 जिसका करने वाले हम डिस्प्ले रिप्लेसमेंट। देख पा रहे डिस्प्ले इसका ब्रोकन हो चुका है, तो न्यू डिस्प्ले इसमें कैसे फिक्स करेंगे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि कितना कॉस्टिंग पड़ेगा और कैसे आप अपने घर में ही इस डिस्प्ले को चेंज कर पाएँगे। देख पा रहे हैं आप, मैं अपने हाथ से ही इसको, इसके बैक को ओपन कर रहा हूँ, जो कि आप भी कर सकते हैं मेरा वीडियो को देखने के बाद। देख पा रहे हैं बैक ओपन हो चुका है। उसके बाद आपको नॉर्मली आपके पास फोरहेड एक होना चाहिए जिससे आपको स्क्रू को ओपन करना पड़ेगा। देख पा रहे हैं यहाँ पे अपर साइड में मदरबोर्ड में जितना स्क्रू होता है सारे स्क्रू को आपको ओपन करना है। मैं ऑलरेडी सारे स्क्रू को ओपन कर चुका हूँ। यहाँ, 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 यहाँ आपको स्क्रू दिखाई देगा, सारे स्क्रू को ओपन कर लेना है। सारे स्क्रू ओपन करने के बाद नॉर्मली इसका जो गार्ड होता है इसको ओपन कर लेना है। देख पा रहे हैं इसमें कुछ रहता नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इसका कवर रहता है एक। उसके बाद आपको बैटरी को डिसकनेक्ट करके बैटरी को रिमूव करना है। सबसे पहले बैटरी रिमूव थोड़ा सा हार्ड होता है, इसको बहुत ही प्यार से रिमूव करना पड़ता है। देख पा रहे हैं रिमूव होने के बाद बैटरी थोड़ा सा डैमेज टाइप का हो जाता है, बट इससे बैटरी पे कोई ख़ास इफेक्ट नहीं होता है। नॉर्मली आप ऐसे पंच करके इसको फिर से स्ट्रेट कर लेंगे। इस वीडियो को देखने के बाद आप बैटरी रिप्लेसमेंट भी कर पाएंगे। अगर आपको सिर्फ बैटरी रिप्लेस करना है तो बैटरी को रिमूव करें, न्यू बैटरी फिक्स करें एंड स्क्रू को फिक्स कर दें, हो गया। अभी मैं मुझे डिस्प्ले को फिक्स, न्यू डिस्प्ले को फिक्स करना है, रिप्लेस करना है, तो अब जो है डिस्प्ले, न्यू डिस्प्ले को जो, जो ब्रोकन डिस्प्ले है मेरा, उसको आपको अच्छे से रिमूव करना है। किसी भी ओपनर की मदद से आप इसको रिमूव कर सकते हैं। ओके, बहुत ही ईजिली ये रिमूव हो जाता है। आप देख पा रहे हैं ये पुराना डिस्प्ले, पुराना फोल्डर, पुराना कॉम्बो, पुराना एलसीडी को आप अच्छे से रिमूव कर चुके हैं। अब आपको न्यू डिस्प्ले इसमें कैसे फिक्स करना है मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। और इस डिस्प्ले का कॉस्टिंग जो है आज के डेट में पंद्रह सौ रुपये है। आज की डेट में इसका कॉस्टिंग है पंद्रह सौ रुपये। ओके, अब जो है इसमें जो, जो फ्रेम है जिसमें पुराना डिस्प्ले, डिस्प्ले जो फिक्स था उसको अच्छे से, फ्रेम को अच्छे से क्लीनिंग कर लेना है। इसमें गम रहता है, ये एक ओपनर है, ओपनर की मदद से आपको भी क्लीन कर लेना है। किसी भी डिस्प्ले को गमिंग करने के बाद इसको फिक्स किया जाता है, उसमें गम से इसको चिपकाया जाता है। तो उसी गम को रिमूव करने के बाद जब कोई, कोई भी डिस्प्ले आप रिमूव करेंगे तो गम का पार्ट्स कुछ उसमें रह जाता है, तो गम को भी अच्छे से क्लीन कर लेना है।
बहुत ही प्यार से हल्के हाथों से क्लीनिंग करना है आपको। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखा रहा हूँ। आप इस वीडियो को देखने के बाद आप बहुत सारे मॉडल का डिस्प्ले आप चेंज कर पाएंगे, जैसे Realme two, Realme C one and Oppo A three S और भी बहुत सारे मॉडल का डिस्प्ले आप चेक कर पाएंगे, चेंज कर पाएंगे, रिप्लेस कर पाएंगे। ये देख पा रहे हैं मेरे पास है ब्रोकन डिस्प्ले एंड ये है मेरा न्यू डिस्प्ले। ओके, अब ब्रोकन डिस्प्ले को मैं रिमूव कर चुका हूँ। न्यू डिस्प्ले उसमें कैसे फिक्स करूँगा, फ़ोन को बाकायदे पूरा चालू ऑन करके यूज़ करके मैं आपको दिखाऊंगा। ये होता है गम, जो कि मार्केट में ईज़िली अवेलेबल होता है। इसका प्राइस होता है मैक्सिमम 100। देख पा रहे हैं आप, ये ये गमिंग करना है। जो बॉर्डर आप जिसको अच्छे से क्लीन किए थे उसी बॉर्डर में इसको अच्छे से गमिंग करना है। सिंपली इसको अच्छे से गमिंग करने के बाद न्यू डिस्प्ले को इसमें फिक्स कर देना है। ये इसी का इसी काम के लिए अगर आप सर्विस सेंटर में जाते हैं या फिर मोबाइल रिपेयर सेंटर में जाते हैं तो आपसे कम से कम दो हज़ार, पच्चीस सौ रुपये, तीन हज़ार रुपये चार्ज किया जाता है। तो वो पैसा आपका सेव हो सकता है, आप घर पे ही रिपेयरिंग कर सकते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है। इसके लिए आपको नॉर्मली एक गमिंग गम चाहिए एंड एक स्क्रू ड्राइवर चाहिए, बस, और ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। देख पा रहे मैं गमिंग कर चुका हूँ पूरा अच्छे से परफेक्टली। चारों तरफ बॉर्डर पे मैंने गमिंग कर दिया फ्रेम में। बैटरी को मैं निकालना भूल गया था, मैं बैटरी को रिमूव कर देता हूँ। अब जो है याद रहे दोस्तों, आपको गमिंग करने से पहले डिस्प्ले को इसमें फिक्स करना है, न्यू डिस्प्ले को बैटरी लगाना है, उसके बाद अच्छे से चेक कर लेना है। एक एक चीज़ अगर डिस्प्ले टचिंग वर्किंग प्रॉपरली है, सब टच काम कर रहा है, सब कुछ ओके है, तब जाके इस स्टिकर को आप रिमूव कर लीजिए एंड न्यू डिस्प्ले को डायरेक्ट गमिंग करने के बाद फिक्स कर दीजिए। तो मैं हर एक चीज़ चेकिंग कर चुका हूँ, तो इसलिए मैं वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा ना हो जाए इसके लिए मैं आपको डायरेक्ट करके दिखाता हूँ। ओके, ये स्टिकर रहता है, स्टिकर को अच्छे से रिमूव कर देना है। और मैं आपको ऐसा ऐसा डिस्प्ले आज फिक्स करके दिखाऊंगा आपको, जिससे साइड साइड में लाइट दिखने लगता है, वो सब प्रॉब्लम नहीं होगा कभी भी आपको। गमिंग जितना फ्रेम को अच्छे से क्लीनिंग करना है, क्लीनिंग करने के बाद न्यू डिस्प्ले को फिक्स कर देना है। उसमें गमिंग करने के बाद न्यू डिस्प्ले को फिक्स कर देना है। देखिए कितना प्यार से इसमें डिस्प्ले जो है चिपक जा रहा है। अब ये होता है डिस्प्ले कनेक्टर, जिस, जिसको कनेक्टर में कनेक्ट कर देना है। ओके, कनेक्ट करने के बाद अब आप अब आपको जो है बहुत ही प्यार से हल्के हाथों से करना है। अब इसमें नॉर्मली आपको बैटरी को फिक्स कर देना है। ये होता है नेटवर्क का वायर, इसको भी अच्छे से देख लेना है थोड़ा सा। ये होता है बैटरी, बैटरी को फिक्स करते हैं। एकदम घबराना नहीं है बिल्कुल भी। अगर आप न्यू है, मोबाइल रिपेयरिंग का काम सीखना चाहते हैं तो बहुत ही आसानी से ये काम, मैं बहुत सारे वीडियो बनाया हूँ, आप वीडियो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड मेरे वीडियो को देखिएगा, मोबाइल रिपेयरिंग का काम आपको हंड्रेड परसेंट आ जाएगा। ये होता है मदरबोर्ड का कवर, जिसको आप अच्छे से फिक्स कर देना है। एंड नॉर्मली आप स्टार्टिंग में जैसे सारे स्क्रू को ओपन किए थे, स्क्रू को आप फिक्स कर देना है, ठीक है। एक एक स्क्रू को आपको अच्छे से फिक्स कर लेना है। बहुत ज़्यादा मुश्किल काम नहीं होता है। कोई भी फ़ोन में, ख़ास तौर से Realme C1 में जो मैं अभी बना रहा हूँ, इस फ़ोन का मैं बात करता हूँ अगर, तो इस फ़ोन में आप जो है डिस्प्ले अगर चेंज करते हैं तो सबसे पहले आपको अपने नियरेस्ट मोबाइल शॉप या मोबाइल का कोई मार्केट है तो वहाँ पे जाना है और पता करना है कि इस मॉडल का डिस्प्ले वहाँ पे अवेलेबल है, कितना कॉस्टिंग है। वहाँ पता करने के बाद नॉर्मली जो ये स्क्रू ड्राइवर जिसको बोलते हैं, स्क्रू ड्राइवर का वैल्यूएशन मतलब जो प्राइस होता है वो होता है एक सौ रुपये, जो आप ख़रीद के अपने घर में रख लेंगे, एक गम रख लेंगे। एक गम से आप बहुत सारा डिस्प्ले मैक मिनिमम दस कॉम्बो आप बना सकते हैं, मिनिमम दस फोल्डर आप बना सकते हैं। देख पा रहे डिस्प्ले मेरा पूरा ओके है। तो मैं बात करता था कि अगर आप घर पे डिस्प्ले बनाना चाहते हैं तो एक आपको फोरहेड यानी ओपनर चाहिए और एक स्क्रू ड्राइवर चाहिए। देख पा रहे हैं आप उस, और मेरा सारा मेरे वीडियो को अगर आप स्टेप बाय स्टेप देखते हैं तो आप डिस्प्ले को बनाना सीख जाएंगे। कोई भी फ़ोन का डिस्प्ले, मैं मैक्सिमम मॉडल का डिस्प्ले बनाना, बनाने का वीडियो जो है अपने चैनल पर डालते रहता हूँ। ये होता है सेम ट्रे, इसको पुश करते हैं। देख पा रहे डिस्प्ले का क्वालिटी भी एकदम ओरिजिनल के जैसा है और बहुत ही अच्छा इसमें फिक्स हुआ है। अभी मैं आपको एक और चीज़ बताने वाला हूँ। अभी इसमें करना है हमको गार्डरिंग। गार्डरिंग करने से पहले ही आपको ये साइड साइड में है किसी भी रुमाल या फिर हाथ अपने अंगूठे के मदद से इसको अच्छे से क्लीन कर लेना है। अच्छे से क्लीन करने के बाद देख पा रहे बैक को फिक्स कर देते हैं। एंड अब इसमें करते हैं गार्डरिंग। गार्डरिंग कर देते हैं। गार्डर जो है, गार्डर को अच्छे से करके इसमें तकरीबन कम से कम दो घंटे के लिए इसको एक सेफ जगह पे रख देना है। उसके बाद आप गार्डर को खोल लेना है, खोल सकते हैं। उसके बाद आप फ़ोन आपका यूज़ करने के लायक हो जाएगा, फ़ोन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आप अच्छे से चलाइए। बट इसको जो इसमें गमिंग की है, किया जाता है, गमिंग, गम को सुखाने के लिए मिनिमम दो घंटा के लिए इसको अलग जगह पर रख देना पड़ता है। अगर आप इसको चार घंटा के लिए भी रख, रख देंगे तो ज़्यादा अच्छा होता है।
बहुत से लोग सोचते हैं कि अगर इसको रात भर यानी कि 10-12 घंटा छोड़ देते तो कैसा होगा, नहीं तो उससे भी कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। आप जितना देर तक छोड़े उतना अच्छा होता है। एक बार एकदम आपको जस्ट लाइक दिस आपको गार्डनिंग करना है, गार्डर आपको ऐसे ही कर लेना है और मिनिमम दो तीन घंटा के लिए आपको इसको रख देना है किसी सेफ जगह पे। उसके बाद आप फ़ोन आप यूज़ करेंगे, फ़ोन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, फ़ोन आपका एकदम रेडी है। पुराना कॉम्बो इसमें से रिप्लेस हो चुका है, न्यू डिस्प्ले इसमें फिक्स हो चुका है। आप देख पा रहे हैं आप, मैं आपके सामने हर एक चीज़ दिखाया हूँ। उम्मीद है आपको मेरा वीडियो बहुत पसंद आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।